फ्रेंड्स, आज के समय में हर कोई चाहता है कि उनका चेहरा गोरा और बेदाग नजर आए, लेकिन इस भागदौड़ भरी जिंदगी में हम अपने खाने पीने और शरीर पर ध्यान नहीं दे पाते और इसी वजह से चेहरे की रंगत गायब होती जा रही है। बहुत सारे लोग अपने रंग को गोरा करने के लिए तरह-तरह की क्रीम और फेस वॉश का भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उन्हें सही और पूरी जानकारी ना होने की वजह से कोई फ़ायदा नहीं मिल पाता और साथ में चेहरे की बची खुची रंगत से भी हाथ धो बैठते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि चेहरे को गोरा बनाने के चक्कर में बिना सही जानकारी के कोई भी ghrelu nuskha और क्रीम को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों, आपको हमारी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना चाहिए, क्योंकि हम आपको हर बार की तरह कुछ कमाल की और सही जानकारी देने की कोशिश करेंगे। आज हम आपको एक ऐसे नुस्खे के बारे में बताने वाले हैं जो 100% घरेलू और ayurvedic है और इस नुस्खे के सामने महंगी से महंगी क्रीम भी फेल है। चलिए जानते हैं नुस्खे के बारे में। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको दो चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी जो इस प्रकार हैं: मुल्तानी मिट्टी और टमाटर। सबसे पहले तो आप टमाटर का रस निकाल लें और किसी बर्तन में दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी की डालकर उसमें तीन से चार चम्मच टमाटर के रस को मिलाकर इसका पेस्ट बना लें। अब आपका नुस्खा बनकर तैयार हो जाएगा। हर रोज रात में सोने से पहले इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगाकर लगभग एक मिनट तक हल्के हाथों से मालिश करें और इसे 15 से 20 मिनटों तक चेहरे पर लगा रहने दें। जब ये सूख जाए तो चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। ये बहुत ही कमाल का रिजल्ट देने वाला नुस्खा है। अगर आपकी स्किन का रंग धूप में रहने की वजह से काला पड़ गया है तो आपके लिए ये नुस्खा किसी चमत्कार से कम नहीं है। इसके लगातार पाँच से सात दिनों के इस्तेमाल से ही आपकी स्किन में कमाल की चमक और निखार आ जाएगा। स्किन को गोरा बनाने के लिए इससे बेहतर कोई नुस्खा नहीं है। आप इसे एक बार ज़रूर इस्तेमाल करके देखना और इससे मिलने वाले रिजल्ट को कमेंट करके बताना ना भूलना। आशा करता हूं कि आपको हमारी छोटी सी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और हेल्थ से जुड़ी हर तरह की समस्या के समाधान के लिए हमारे YouTube channel health direct को अभी सब्सक्राइब करें और इसके साथ वाले बेल के बटन को भी दबा लें ताकि हमारी आगे की आने वाली नई वीडियो की जानकारी आप तक आसानी से पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।